पिछले दो बर्सों से कोरोना महमारी के कारण राज्जी के तमाम धार्मिक ब प्रेटन अस्तलों को बंद कर दिये गए थे जिस कारण नवरात्र पूजा मंदिरों में लोग नहीं मना पा रहे थे पर इस बार सरकारी गाइडलाइन के अनुसार मंदिर खुलने के बाद आज नवरात्र की पूजा मंदिरों में होने लगी है मोतिहारी के मंदिरों में आज नबरात्र के प्रथम दिन लोग मंदिर में पूजा माता के दर्सन कर पूजा अर्चना करने लगे हैं लोग मा की पूजा अर्चना कर रहे हैं आपको बता दे कि आसिन मास के सुक्ल पक्ष की पहली तिथी से सारदिये नबरात्र की सुरुबात होती है जिसमें पूरे नौ दिनों तक मादुर्गा के दिब्वे रूपों की उपासना की जाती है हलाकि इस साल नबरात्र महज आठ दिनों तक ही रहेंगे जो साथ अक्टूबर से सुरू होकर 14 अक्टूबर को समाप्त हो जाएंगे सरद रितु में पढ़ने वाली नबरात्री को मुख्य नबरात्र माना जाता है और इसी के तहज आज लोग मोतिहारी के जगदंबा मंदिर में सुभा से ही दर्सन कर रहे हैं हालाकि इन सब के बीच कोविड के गाइडलाइन का भी ख्याल रखा जा रहा है इस बार जो पूजा हो रहा है वो दो साल जो कोरोना के चलते पूजा बंद था सारे मंदिर बंद थे जिसके कारम भक्त जनों को आम जनों को बहुत कश्ट था लेकिन इस बार सरकार के निर्देशा अंसार मंदिर खुला है और हम लोग जो भी सरकार का निर्देश है उसके अंसार हम लोग मंदिर खोले हैं भक्त भी आ रहे हैं और CloVid का जो भी गाइड लाइन है उसके पालन करते हुए मंदीर में संचालन हो रहा है मैं सभी भक्जनों का जगदंबा अनंधाम में हर्दी का भिनंदन और स्वाधत करता हूँ मंदीर का जो भी स्थिती दो साल में चर्मरा गया था वो अब सही जगव पर आ रहा है आमदनी भी का भी सुरोत बढ़ने वाला है और सभी भक्जनों को हम लोग कोवीड के गाइडलाइन के अंसार ही दर्शन करा रहे हैं और सभी लोग कर भी रहे हैं सबसे परतम मा जगदंबा के तरफ से आप सभी भक्तों को सुवा आशिरवाद यहां जगदंबानन धाम में विश्व सांती कल्यान हेतू पूजा की जाती है सबसे बड़ी बात है कि दो साल से करोना काल में हम लोग पूजा नहीं किये प्रसासन के आदेशान उसार पूजा को बंद किये पूजा यहां हरे को दोनों नौरात्रा में और भी समय पर जगपूजा की जाती है लेकि इस साल जो भी पूजा यहां माता का हो रहा है यहां आठ दिन का नौरात्रा है सबसे पहली बड़ी बात है कि भगवती दोली पर आ रही है दोली पर आने के बाद सास्त्र तुआरा जो है नौरात्रा थोड़ा ट्रभूल होता है यानि कि दोला याम विश्व में थोड़ा उतल पुतल रहेगा रोगव्याधी महामारी चलेगी जो सामने परिस्तिती आया था